Welcome to our channel tech mechanical and electrical. आज चैप्टर आएगा measuring instrument, ठीक है। तो ये चैप्टर वाइज MCQ है, इसमें शायद 25 MCQ है। आज का MCQ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आज का क्लास आप लोग पूरा देखना, ठीक है। और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना, ठीक है। आज का first question, which of the following measuring instrument is line standard. इसमें से कौन सा measuring instrument लाइन स्टैंडर्ड होता है, मतलब लाइन मापने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। कोई भी एक लाइन है, ऐसे एक लाइन है तो लाइन मापने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, स्टील रूल यूज़ करते हैं, measuring टेप यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इधर इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टील रूल, और कुछ कुछ क्वेश्चन में देता है measuring टेप, तो measuring टेप भी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसको अब लाइन स्टैंडर्ड क्यों बोलते हैं, क्योंकि लाइन है, सोचो तो एक जॉब है इधर तक, तो micrometer और बाकी सब instrument क्या करते हैं, इधर से एंड टू एंड माप ले सकता है, लेकिन जब बीच में अगर माप लेना पड़ता है, इधर माप लेना पड़ता तब हम लोग क्या करते हैं, तब तो हम लोग कुछ नहीं कर पाता ना। तो इसीलिए लाइन स्टैंडर्ड, एक लाइन में स्टैंडर्ड दे, स्टैंडर्ड वैल्यू देते हैं, ठीक है, इसीलिए लाइन स्टैंडर्ड बोलते हैं। Next, which of the following measuring instrument is end measurement. End to end measure करता है कौन, एंड टू एंड measuring करता है आउटसाइड micrometer, ठीक है। micrometer जो भी होता है आउटसाइड इनसाइड, ठीक है, ये एंड टू एंड मेज़र करता है। और जो स्टील रूल, measuring टेप है, ये ब्रास रूल है, ये तीनों होता है लाइन measurement टूल, ठीक है। तो ये अलग से आप लोग लिख लीजिए कि एंड measurement टूल और लाइन measurement टूल, ठीक है। तो अलग अलग पॉइंट करके आप लोग नोट्स कर लीजिए। Next, which of the following is an indirect measuring tool. Indirect measuring tool मतलब क्या है, मतलब जो डायरेक्ट नहीं है, डायरेक्टली हम लोग वैल्यू दे सकते हैं। जैसे micrometer वर्नियर में क्या होता है, माप इधर से इधर मापा तो डायरेक्टली वैल्यू दिखा दे कि twenty five point something point four ऐसे कुछ है। और, और वर्नियर से मापा तो वैल्यू देखे थे ट्वेल्व पॉइंट सेवन फोर, तो ये डायरेक्टली measurement दिखा रहा है ना। लेकिन जब भी हम लोग कैलिपर से मेज़र करते हैं तो कैलिपर से सिर्फ इसका जो डायमेंशन है हम लोग माप ले लेते हैं, उसका बाद जाके स्टील रूल में जाके चेक करते हैं, ठीक है। तो स्टील रूल में जाके चेक करना पड़ता है, वो तो डायरेक्ट नहीं है ना, कैलिपर में माप लेना पड़ता है, उसका बाद स्टील रूल में जाना पड़ता है, इसलिए इनडायरेक्ट measuring tool, ठीक है। तो कैलिपर जो जो होगा वो होता है, जो आउटसाइड कैलिपर होता है, इनसाइड कैलिपर होता है, वो होता है इनडायरेक्ट measuring tool, ठीक है।
Next, the least count of an instrument is the, जो लीस्ट काउंट होता है तो उसको लीस्ट काउंट किसको बोलते हैं? जो मिनिमम Measurement होता है, सबसे मिनिमम Measurement होता है उसको लीस्ट काउंट बोलते हैं, ठीक है। उससे कम उस कोई भी इंस्ट्रूमेंट से, मतलब एक इंस्ट्रूमेंट है, अगर लीस्ट काउंट हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो टू, मतलब उससे कम हम लोग कोई भी वैल्यू नहीं ले सकते, सबसे कम वैल्यू होता है लीस्ट काउंट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव नंबर का, the least count of steel rule in M M. जो स्टील रूल होता है वो बनता है स्टेनलेस स्टील से, ठीक है। और उसका ऊपर कौन सा फिनिश रहता है? सैटिन फिनिश रहता है, S T I N, satin chrome finish रहता है, इसलिए जंग नहीं लगता, ठीक है। और इसका जो लीस्ट काउंट होता है वो होता है हाफ एम एम या zero point five M M, ठीक है। अगर इंच में पूछता तो क्या होता? One by sixty four inch, ठीक है। ये भी आप लोग याद रखना, one by sixty four inch British में होता है और zero point five M M metric में होता है। The least count of vernier caliper in M M, vernier caliper का लीस्ट काउंट क्या होता है? एम एम में जीरो पॉइंट जीरो टू होता है, ठीक है। और अगर पूछता कि ये कौन सा स्केल में है, ये होता है forty nine by fifty scale में है, ठीक है। तो <clears throat> आज जब लीस्ट काउंट से Measuring Tool का क्लास ले रहा हूँ तो हम लोगों को लीस्ट काउंट निकालना भी जानना चाहिए। तो लीस्ट काउंट कैसे हम लोग निकालते हैं, तो हम लोग लीस्ट काउंट कैसे निकालते हैं देख लेते हैं। Forty nine by fifty scale हम क्यों बोल रहे हैं? Forty nine by fifty scale मतलब क्या है? मतलब बोल रहे हैं फोर्टी नाइन फिफ्टी जो होता है, fifty V S D equal to होता है forty nine M S D. आप लोग जो जो वर्नियर प्रैक्टिकल यूज़ किया है, प्रैक्टिकली जो जो यूज़ किया है वो जानते हैं कि जो वर्नियर स्केल का फिफ्टी डिवीज़न होता है वो मेन स्केल का फोर्टी नाइन डिवीज़न के साथ मैच करता है, ठीक है। तो क्या होता है, <clears throat> हम लोग जानते हैं कि फोर्टी नाइन जो एम एस डी होता है मतलब एक एक एम एम होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट लाइन में क्या हो जाएगा, fifty V S D vernier scale division is equal to forty nine M M. Forty nine M S D मतलब एक एम एस डी इक्वल टू एक एम एम, ठीक है। तो one V S D equal to क्या हो जाएगा, forty nine by fifty M M, ठीक है। मतलब ये क्या आ गया, one V S D, one V S D का value forty nine by fifty M M. Next, तो लीस्ट काउंट का जो फॉर्मूला होता है वो होता है one M S D minus one V S D. तो one main scale division minus one vernier scale division, ठीक है। इसका जो वैल्यू आएगा वही हो जाएगा इसका लीस्ट काउंट। तो वन मेन स्केल डिवीजन में एम एस डी पहले ही बोल दिया one M M, minus forty nine by fifty M M. तो नेक्स्ट लाइन में देखते हैं one minus forty nine by fifty, तो जब एलसीएम लेंगे तो हो जाएगा फिफ्टी वन बटा फिफ्टी, तो उसके वैल्यू आ जाएगा zero point zero two M M, ठीक है। तो आप लोग देख लिया कैसे लीस्ट काउंट निकालना पड़ता। कोई भी स्केल में अगर दे देता, अगर नाइनटीन बाई ट्वेंटी में दे देता तो सेम हो जाता, ट्वेंटी vernier स्केल का ट्वेंटी वी एस डी के साथ मैच कर रहा है नाइन्टी एम एस डी, ठीक है। तो one V S D equal to nineteen by twenty M S D M M, इधर एम एम हो जाएगा, और ये वन वी एस डी का वैल्यू निकल गया। और वन एम एस डी मतलब क्या है, वन एम एस डी मतलब होता है वन एम एम और minus nineteen by twenty M M, तो क्या हो जाएगा वन बटा ट्वेंटी मतलब zero point zero five M M, ठीक है। तो लीस्ट काउंट आ गया। जैसे हम बोला नाइनटीन बाई ट्वेंटी स्केल में लीस्ट काउंट क्या होगा, zero point zero five M M, ठीक है। समझ में आ गया लीस्ट काउंट निकालता कैसे। लीस्ट काउंट निकालने का formula one main scale division minus one vernier scale division, one M S D minus one V S D, ठीक है। नेक्स्ट सेवन नंबर का, the least count of outside micrometer is. Outside micrometer का लीस्ट काउंट कैसे निकालना पड़ता है, तो आप लोग जानते हैं कि ये जो पीच होता है आउटसाइड माइक्रोमीटर का पीच क्या होता है, पीच पीच होता है जीरो पॉइंट फाइव एम एम, ठीक है। मतलब क्या है, एक थिम्बल जब रोटेस, ये तो बैरल में है ना और एक थिम्बल है, तो सोच लो क्या होता है बैरल में वन टू, तो इसका नीचे क्या होता है, ये जो होता है तो ये तो आधा आधा वैल्यू होता है ना, वन पॉइंट फाइव होता है। तो क्या होता है जब भी, और ये सोचो पॉइंट फाइव है, ठीक है, तो जब भी थिम्बल में टोटल डिविजन्स रहता है फिफ्टी डिविजन्स, फिफ्टी डिविजन जब भी एक बार क्रॉस मतलब घूम जाता है तो क्या होता है, इन बैरल में जीरो पॉइंट फाइव एम एम आगे बढ़ जाता है, ठीक है। मतलब फिफ्टी जो थिम्बल का डिवीजन है वो जब भी घूमता है, एक बार घूमता है तो पीच कितना होता है zero point five M M, मतलब बैरल में zero point five M M आगे बढ़ता है। तो क्या हो जाएगा, पीच जो होता है equal to number of thimble division, thimble division, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, माइक्रोमीटर में पीच बराबर होता है नंबर ऑफ थिम्बल डिवीजन, मतलब total number of thimble division जो होता है वो जब एक बार घूम जाता है तो पीच मतलब वो उतना आगे बढ़ जाता है जीरो पॉइंट फाइव एम एम। तो इसका पीच क्या होता है जीरो पॉइंट फाइव एम एम, और कितना डिवीजन होता है, कितना डिवीजन, फिफ्टी डिवीजन होता है। तो पीच क्या बोला zero point five M M और जो 50 थिम्बल डिवीज़न का साथ समान है। तो एक थिम्बल डिवीज़न इक्वल टू क्या हो जाएगा, 0.5 बटा फिफ्टी, ठीक है। तो इसका वैल्यू हो जाएगा zero point zero one M M, ठीक है। तो कैसे लीस्ट काउंट निकालना पड़ता है शायद आप लोगों को समझ में आ गया। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। आउटसाइड micrometer का लीस्ट काउंट हो जाता है zero point zero one M M, ठीक है। आउटसाइड micrometer के लिए जो micrometer होता है वो पिच इक्वल टू जो नंबर ऑफ थिम्बल डिवीजन होता है उसका साथ मैच करता है, समान होता है, ठीक है। Next, the least count of vernier bevel protractor. Vernier bevel protractor का लीस्ट काउंट क्या होता है? जो vernier bevel protractor होता है, vernier bevel protractor का लीस्ट काउंट होता है फाइव मिनट, ठीक है। फाइव मिनट लीस्ट काउंट है। हम लोग देख सकते हैं जब ये vernier bevel protractor होता है ट्वेंटी थ्री ये जो ऊपर में रहता है, ट्वेंटी थ्री जो मेन स्केल होता है ट्वेल्व vernier स्केल के साथ मैच करता है। तो आप लोग जानते हैं जो least count vernier bevel protractor का फाइव मिनट होता है उसका स्केल होता है twenty three by twelve scale होता है, ठीक है। तो स्केल का मीनिंग क्या है, सेम जैसे मैं बोल दिया था, ट्वेंटी थ्री जो होगा ऊपर में जो रहेगा वो मेन स्केल डिवीजन हो जाएगा, वो किसका साथ समान है, ट्वेल्व वी एस डी के साथ समान है, ठीक है। नेक्स्ट लाइन में क्या होगा, सेम जैसे लिखेंगे twelve V S D equal to twenty three M S D, ठीक है। तो twenty three M S D मतलब एक एक M S D equal to क्या होता है, जो vernier bevel protractor में होता है एक डिग्री, एक M S D equal to एक डिग्री, तो twelve V S D equal to हो जाएगा ट्वेंटी थ्री डिग्री, ठीक है। Twenty three M S D है इसीलिए one V S D equal to हो जाएगा ट्वेंटी थ्री बटा ट्वेल्व डिग्री, ठीक है। तो वन वी एस डी का निकाल गया, तो लीस्ट काउंट निकालने का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं one M S D minus one V S D. Next में क्या होगा, least count equal to one M S D minus one V S D. One M S D मतलब वन डिग्री और ये हो जाएगा वन वी एस डी मतलब ट्वेंटी थ्री बटा ट्वेल्व, ये क्या हो जाएगा twelve minus twenty three by twelve. तो ये क्या हो रहा है, ये नेगेटिव में आ रहा है ना, अगर तेईस से ट्वेल्व को घटाएंगे तो माइनस इलेवन बटा ट्वेल्व आ रहा है। इसीलिए एक होता है, आप लोगों को जानना चाहिए, एक होता है डबल स्केल और एक होता है सिंगल स्केल। जो vernier bevel protractor होता है वो होता है डबल स्केल में, ठीक है। मतलब क्या है, आप लोग इधर तक याद रखना, जो one minus twenty three by twelve, ठीक है। तो vernier bevel protractor में क्या होता है, अगर ऐसे देखेंगे तो एक इधर रहेगा तो ये दो छोड़ के इधर रहेगा, फिर ये दो छोड़ के इधर रहेगा, इसको बोलते हैं डबल स्केल, ठीक है। मतलब हम लोग दो टू एम एस डी को ले रहे हैं एक एक बार में, तो इसीलिए जब भी हम लोग को नेगेटिव आ जाएगा वैल्यू, इसलिए हम लोग क्या करते हैं, फॉर्मूला क्या है लीस्ट काउंट का, one M S D minus one V S D.
तो इसीलिए वन एम एस डी लेने के कारण हम लोगों का क्या हो रहा है, वन एम एस डी लेने के कारण हम लोग का नेगेटिव में आ रहा है, इसीलिए डबल स्केल में हम लोग टू एम एस डी लेंगे, ठीक है। तो टू एम एस डी मतलब टू डिग्री माइनस ट्वेंटी थ्री बटा ट्वेल्व डिग्री, ठीक है। तो नेक्स्ट लाइन में क्या देखते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट लाइन में हो जाएगा twelve twenty four minus twenty three, ठीक है। तो वन बटा ट्वेल्व डिग्री आ गया, समझ में आया। तो बहुत इजी क्वेश्चन है। तो ये होता है लीस्ट काउंट डिग्री में। तो इसको लीस्ट काउंट में हम लोग ये जो डिग्री है इसको हम लोग मिनट में कन्वर्ट करेंगे। तो कैसे कन्वर्ट करना है, वन बटा हम लोग जानते हैं one degree equal to sixty minute. तो बोल रहा है कि वन बटा ट्वेल्व डिग्री इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन बटा ट्वेल्व डिग्री इक्वल टू हो जाएगा इंटू सिक्सटी मिनट। तो जब काटेंगे तब हो जाएगा फाइव मिनट। तो लीस्ट काउंट निकल के आया ना फाइव मिनट, तो इसीलिए इसका लीस्ट काउंट हो जाएगा फाइव मिनट, ठीक है। तो जब भी जब भी हम लोगों का नेगेटिव में आ जाएगा one M S D minus one V S D जब भी होगा तो क्या हो जाएगा, ये इसमें जब नेगेटिव आ जाएगा माइनस से आ जाएगा तब हम लोग क्या करेंगे टू एम एस डी ले लेंगे, ठीक है। जब भी main scale division vernier scale division से बड़ा हो जाएगा, जैसे ट्वेल्व से ये बड़ा हो गया, इसीलिए जो मेन स्केल डिवीजन होगा लीस्ट काउंट निकालने का टाइम वो टू एम एस डी लेना पड़ेगा, ठीक है। जैसे अगर हम लोग देखेंगे नाइनटीन बाई ट्वेंटी स्केल में least count zero point zero zero five M M, forty nine by fifty scale में least count zero point zero two M M, ठीक है। और अगर हम लोग देखेंगे नाइन बाई टेन स्केल में जो लीस्ट काउंट होता है वो होता है zero point one M M. मतलब क्या है, मतलब जब एम एस डी छोटा है तब हम लोग जब लीस्ट काउंट निकालेंगे तब हम लोग करेंगे वन एम एस डी सही है हम लोगों के लिए। नाइनटीन बाई टेन जब हो जाएगा तब क्या होगा, तब हो जाएगा एम एस डी बड़ा हो जाएगा, तब हम लोग को टू एम एस डी लेना ही पड़ेगा। तो कैलकुलेशन करके देखते हैं जो नाइनटीन बाई टेन स्केल में क्या लीस्ट काउंट आता है। जो नाइनटीन बाई टेन होता है स्केल, ठीक है, तो नाइनटीन मतलब nineteen M S D equal to ten V S D, ठीक है। तो one V S D equal to क्या हो जाएगा, नाइनटीन बटा ten M S D, M S D को एक एम एस डी मतलब एक एम एम हो जाएगा, तो nineteen by ten M M हो गया एक वी एस डी इक्वल टू। तो लीस्ट काउंट जब लिखा आएंगे तो क्या हो जाएगा, वन एम एस डी मतलब one M M minus nineteen by ten. जब एल सी एम करेंगे टेन, टेन माइनस नाइनटीन, क्या हो गया, ये जो हो गया माइनस नाइन बाई टेन हो रहा है, तो नेगेटिव में आ रहा है ना। तो मैं पहले ही बोल दिया जब भी ऊपर में जब बड़ा रहेगा मेन स्केल डिवीजन तब हम लोग को टू एम एस डी लेना पड़ेगा लीस्ट काउंट निकालने का टाइम। तो क्या करेंगे, least count equal to two M S D मतलब टू एम एम माइनस जो हुआ nineteen by ten M M, तो क्या हो जाएगा ट्वेंटी बटा twenty minus nineteen by ten, ये हो जाएगा वन बटा टेन, तब zero point one M M least count हो जाएगा। तो दो स्केल का least count zero point one M M, एक होता है नाइन बाई टेन स्केल में और एक होता है नाइनटीन बाई टेन स्केल में, ठीक है। तो वर्नियर बहुत तरीके का होता है, मतलब बहुत सारा होता है, जैसे nine nine by ten, nineteen by ten, nine जैसे होता है nineteen by twenty, thirty nine by twenty, ठीक है। तो अलग अलग जो वर्नियर जो स्केल होता है उसका अलग अलग लीस्ट काउंट होता है, लेकिन नाइन बाई टेन और नाइनटीन बाई टेन का लीस्ट काउंट समान होता है, ठीक है। ये सिर्फ होता है, ये होता है सिंगल स्केल, ये होता है double scale, same to same. अगर बात करेंगे सिंगल स्केल का तो क्या होता है, एक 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 डिवीजन मतलब एक एक एम एम, एक एक एम एस डी मतलब एक एक एम एम। तो जब भी vernier स्केल रहेगा तो सिंगल स्केल में ऐसे ऐसे रहेगा, ठीक है। और डबल स्केल जब होगा, डबल स्केल सोच लो ऐसे ऐसे डबल स्केल है, तो एक इधर रहेगा तो एक दो एक दो छोड़ के इधर रहेगा, फिर एक दो छोड़ के इधर रहेगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं डबल स्केल। तो डबल स्केल में होता है नाइनटीन बाई टेन और सिंगल स्केल में होता है नाइन बाई टेन, लेकिन लीस्ट काउंट सेम आता है, ओके। वैसे ही vernier bevel protractor के भी सेम है, डबल स्केल हम लोग को लेना पड़ेगा, क्योंकि डबल स्केल अगर हम लोग नहीं लेंगे तो माइनस में आ जाएगा, तो माइनस में लीस्ट काउंट नहीं आता। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही टफ एंड बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक मैं आप लोगों को समझा दिया हूँ। जो जो मैं लीस्ट काउंट निकालने का फॉर्मूला बोला हूँ और जो जो स्केल बताया हूँ, आप लोग प्लीज़ कॉपी में नोट्स डाउन कर लेना, क्योंकि लीस्ट काउंट निकालना हम लोग को जानना चाहिए, क्योंकि इधर से बहुत सारा क्वेश्चंस आता है। एटलीस्ट हम लोगों को फैक्ट समझना चाहिए कैसे एक एक vernier स्केल का लीस्ट काउंट निकालना पड़ता है, ठीक है। कोई भी स्केल दे देता था नाइनटीन बाई ट्वेंटी, ये ऐसे अगर दे देता thirty nine by twenty scale में लीस्ट काउंट क्या होगा, तब तो आप लोग सुना ही नहीं है शायद कि thirty nine by twenty scale में लीस्ट काउंट क्या होगा, नाइनटीन बाई ट्वेंटी स्केल में लीस्ट काउंट क्या होगा, आप लोग सुना ही नहीं है। तो इसका क्या होगा, तब हो जाएगा हम लोग को निकालना पड़ेगा ninety M S D equal to twenty V S D, same जैसे बोला हूँ, ठीक है। जब भी माइनस में आएगा तब हम लोगों को टू एम एस डी लेना पड़ेगा लीस्ट काउंट निकालने का time. Next question, pitch of thread of metric micrometer. तो पहले ही बोल दिया पिच क्या होता है मेट्रिक माइक्रोमीटर का, zero point five M M होता है। मतलब क्या होता है, जो एक बैरल में रहता है, ठीक है, नीचे एक एक सब डिवीजन होता है और एक थिम्बेल, थिम्बेल में जब फिफ्टी डिवीजन एक बार घूम जाता है तो ये आगे बढ़ता है zero point five M M, इसको बोलते हैं पिच, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन टेन नंबर का, pitch of thread of British micrometer. British micrometer का जो पिच होता है वो क्या होता है, तो पिच क्या होता है ब्रिटिश माइक्रोमीटर हम देखेंगे, इसका रेंज होता है एक एक इंच, ये अगर जीरो टू वन इंच लिखेंगे तो एक इंच होता है, एक इंच का माइक्रोमीटर होता है। जैसे रेंज होता है वन टू टू इंच, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसमें होता है जो एक इंच रहता है उसमें टोटल दस डिवीज़न रहता है, ठीक है। दस डिवीज़न में टोटल और चार डिवीज़न हो जाता है, ठीक है। एक एक डिवीज़न चार डिवीज़न में बढ़ जाता है, चार डिवीज़न में। तो क्या हुआ पहले, तो पहले एक इंच था उसको दस डिवीज़न में हम लोग डिवाइड कर मतलब बांट दिया, तो क्या हुआ जीरो पॉइंट वन एम एम हो गया। उसको भी हम लोग चार पार्ट में डिवाइड कर दिया, एक दो तीन, जैसे देखते हैं आप देखेंगे ऐसे वन टू थ्री फोर, ठीक है, चार पार्ट में हम लोग डिवाइड कर दिया। तो क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट जब वन एम एम था एक एक पार्ट, उसको चार पार्ट में डिवाइड कर दिया, तो क्या हो जाएगा नेक्स्ट लाइन में जीरो पॉइंट वन बटा चार जब हो जाएगा zero point zero two five हो जाएगा, ठीक है। तो इसका पीच जो हो जाएगा, इसको पीच हो जाएगा zero point zero two five pitch हो जाएगा, ठीक है। तो मैं पहले ही बोल दिया जो पीच होता है वो किसका इक्वल होता है माइक्रोमीटर में, तो ब्रिटिश जो माइक्रोमीटर होता है वो उसका पीच होता है zero point zero two five. ये पीच किसका साथ समान है, नंबर ऑफ थिम्बल डिवीजन। तो जो ब्रिटिश माइक्रोमीटर होता है उसमें थिम्बल डिवीजन रहता है ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ट्वेंटी फाइव थिम्बल डिवीजन। तो एक थिम्बल डिवीजन इक्वल टू क्या हो जाएगा, डिवाइड बाई ट्वेंटी फाइव। तो ये जब हम लोग करेंगे, इसको जब काटेंगे, काटने के बाद जब आंसर हो जाएगा zero point zero zero one inch, ठीक है। तो ब्रिटिश माइक्रोमीटर के भी लिस्ट काउंट कैसे निकालना पड़ता है वो भी मैं दिखा दिया, कुछ भी नहीं है, सिर्फ आप लोगों को पीच का साथ जो थिम्बल डिवीजन है उसको समान करना है। तो पीच कैसे निकालना है आप लोगों को समझ में आ गया। एक इंच होता है, एक इंच को दस भाग में बांटता है, इसीलिए एक इंच को दस भाग में बांट दिया, जीरो पॉइंट वन हो गया, और जीरो पॉइंट वन इंच के चार बाट भागों में बांट दिया, तो क्या हो गया zero point zero two five inch हो गया, ठीक है। तो ये हो गया पीच। तो ये भी आप लोग कॉपी में नोट्स डाउन कर लेना। बोला है कि pitch of thread of British micrometer, British micrometer का पीच क्या होता है, तो ऐसे भी तो हम लोग लिख सकते हैं zero point zero two five को हम लोग वन बाई फोर्टी भी तो लिख सकते हैं ना, तो ऐसे भी हम लोगों को लिख सकते हैं, नहीं तो आप लोगों को दिखा देते हैं कैसे लिखना। ये अगर टोटल दस भागों में बांटता है तो क्या होता है, दस भागों में बांट गया, उसको भी टोटल चार भागों में बांट दिया, तो सबसे जो छोटा पार्ट एक इधर क्या हो रहा है वन बटा फोर्टी हो रहा है ना। तो पहले क्या होता वन बटा टेन हुआ था, उसका बाद एक एक भाग को एक एक भाग को चार भागों में बांट दिया, ठीक है, और भी चार भाग में, तो क्या हो गया वन बटा फोर्टी हो गया ना। तो जो पीच हो गया वन बटा फोर्टी, और ऐसे भी आप लोग लिख सकते हैं zero point zero two five inch, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है measuring tool से, आप लोग याद रखना।
Micrometer works in the principle of, पिछला क्लास में, कल का जो क्लास में लिया था उसमें मैं बता दिया था जो माइक्रोमीटर का जो प्रिंसिपल होता है वो नट एंड बोल्ट होता है। कभी कभी ऐसे देते थे स्क्रू एंड बोल्ट, वो भी आंसर सही हो जाता। जो माइक्रोमीटर का जो रैचेट स्टॉप होता है वो क्या करता है, जो एक्सेसिव प्रेशर होता है उसको कंट्रोल करता है, ठीक है। जो माइक्रोमीटर के एनविल बनता है वो बनता है टंगस्टन कार्बाइड से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व नंबर का, ratchet stop on micrometer is provided to. Ratchet stop जो होता है वो क्यों हम लोग प्रोवाइड करते हैं, control the pressure. Ratchet stop controls the uniform pressure, ठीक है। वो जो यूनिफॉर्म जितना प्रेशर देना चाहिए उतना ही प्रेशर देता है, उससे ज़्यादा नहीं देता, ठीक है। Next question, lock nut on micrometer is use to. जो लॉक नट होता है माइक्रोमीटर में वो क्या किस काम के लिए यूज होता है, lock the micrometer when not in use, lock the spindle after taking measurement, control the movement spindle, measure the workpiece correctly. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा lock the spindle after taking measurement. जब हम लोग measurement लेते हैं उसके बाद हम लोग को लॉक करना चाहिए, नहीं तो जब इंस्ट्रूमेंट को हम लोग हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, वो वैल्यू जब हो तो जो हम लोग माप लेते हैं उसमें गड़बड़ हो जाता, ठीक है। इसीलिए हम लोग क्या कर देते हैं, माइक्रोमीटर को लॉक कर देते हैं। लॉक नट में लॉक करने के बाद हम लोग क्या करते हैं, रैचेट स्टॉप से धीरे धीरे हम लोग प्रेशर देते हैं, जितना प्रेशर चाहिए हम लोग उतना ही टाइट करते हैं, ठीक है। Next, on micrometer metric one smallest division of barrel और स्लीव इज इक्वल टू. जो मेट्रिक माइक्रोमीटर होता है उसका सबसे स्मॉलेस्ट डिवीजन बैरल में क्या होता है, तो उसका पीच ही होता है इसका सबसे स्मॉलेस्ट डिवीजन, तो 0.5 एम एम उसका होता है, ठीक है। क्योंकि ये जो होता है जीरो टू ट्वेंटी फाइव जो टोटल रेंज होता है, एक एक एम एम जो होता है, एक एक एम एम का नीचे एक सब डिवीजन रहता है, उसका वैल्यू हो जाता है जीरो पॉइंट फाइव। तो जीरो पॉइंट फाइव पीच होता है, इसको पीच बोलता है, इसीलिए तो फिफ्टी थिम्बल डिवीजन के साथ मैच करता है, तब तो हम लोग को लीस्ट काउंट निकाल, मतलब लीस्ट काउंट निकाल के आता है ना। तो सेम क्वेश्चन है, अगर आप लोगों को फैक्ट समझ में आ गया कैसे निक-, लीस्ट काउंट निकालना पड़ता है, कैसे क्या मैं जो डबल स्केल्स क्या है, मेन स्केल्स क्या है, तो ये अगर बोर्ड में होता तो और भी अच्छा से मैं समझा सकता था, ड्राइंग करके मैं बता सकता था, लेकिन अभी तो बोर्ड नहीं है इसलिए ऐसे ही मैं बता रहा हूँ। नेक्स्ट जो क्लास होगा कभी मैं आप लोगों को बोर्ड में जाके पूरा डिटेल्स में समझा दूंगा, ठीक है। तो बोल रहे हैं on micrometer metric the circumference of thimble is equal to. तो बोल रहा है जो माइक्रोमीटर होता है उसका जो थिम्बल में टोटल कितना डिवीजन रहता है, यही पूछ रहा है एक्चुअली। उसमें थिम्बल में तो डिवीजन फिफ्टी पार्ट्स ही रहता है, मैं पहले ही बोल दिया था ना, पिच के साथ इक्वल होता है तो फिफ्टी डिवीजन रहता है। तो कि एक बार आप लोगों को फैक्ट क्लियर हो गया तो कोई टेंशन नहीं है, सीधा जैसे नॉर्मल क्वेश्चंस होता है वैसे क्वेश्चंस बनेगा।
डेली जो क्वेश्चन करता हूँ नेगेटिव एरर से, an inside micrometer shows a reading of 58.73 mm but it has a negative error 0.05 mm, the correct reading will be. जैसे नेगेटिव एरर बोल देगा तो क्या करेंगे, जो ऑब्जर्व रीडिंग हो रहा है, नेगेटिव एरर बोल दिया, जो ऑब्जर्व रीडिंग हो रहा है उसका साथ हम लोग जोड़ देंगे, ठीक है। तो 58.73 और क्या करेंगे 0.05, तो क्या हो जाएगा 58.78, ठीक है। नेगेटिव एरर जब भी बोल देगा तो हम लोग ऐड कर देंगे ऑब्जर्व रीडिंग का साथ, ठीक है। और जब भी इधर पॉजिटिव एरर बोल देगा तब क्या करेंगे, इसका जो वैल्यू होगा इससे माइनस कर देंगे। बहुत इजी है, बहुत आसान। नेक्स्ट क्वेश्चन 17 नंबर का, a depth micrometer shows a reading 20.2 mm but it has a positive error of 0.02 mm, actual reading will be. मैं पहले ही बोल दिया कि ये जो होता है ये होता है ऑब्जर्व रीडिंग और ये होता है एरर, और एक्चुअल रीडिंग हम लोग को निकालना पड़ता है। तो एक्चुअल रीडिंग इक्वल टू क्या हो जाएगा, पॉजिटिव एरर बोल दिया तो इसीलिए इसको इधर से घटाना पड़ेगा। 20.2 से जब हम लोग 0.02 घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, 20.18 हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत आसान है, 20.18 हो जाएगा। C answer is the right answer. Positive error बोल देगा तो इधर से घटाना पड़ेगा, अब जब नेगेटिव एरर बोल देगा तब इसके साथ ऐड कर देना पड़ेगा। Next question, zero error of 25 mm to 50 mm outside micrometer can be checked with. जो जीरो एरर होता है इसका रेंज बोल दिया क्या, 25 से 50 mm। जो रेंज होता है माइक्रोमीटर का वो इंच में कैसे वेरी करता है, 0 टू 1 इंच होता है, 1 टू 2 इंच होता है, ऐसे होता है। और जब मेट्रिक में होता है तो, तो तब होता है 0 to 25 mm, 25 to 50 mm, 50 to 75 mm, 75 to 100 mm, ऐसे ही चलते रहता है, ठीक है। तो क्या बोल रहा है, जो जीरो एरर होता है उसको हम लोग कैसे चेक कर सकते हैं, तो जो टेस्ट पीस होता है और स्लिप गेज होता है वो हम लोग गैप में दे के जीरो एरर को चेक कर सकते हैं, कितना गैप हो रहा है, कितना जीरो एरर है, ठीक है। Next, to determine the least count of vernier bevel protractor how many degree on main scale is taken into consideration. तो मैं पहले ही बोल दिया था जो vernier bevel protractor होता है उसका स्केल क्या होता है, जो 5 मीटर हम लोग लीस्ट काउंट बताया था उसका स्केल होता है 23/12। तो मैं डिटेल्स में आपको समझा दिया हूँ पूरा डिटेल्स में। तो बोल रहा है कि उसमें मेन स्केल कितना था, तो मेन स्केल तो ऊपर में रहता है ना, ट्वेंटी थ्री, 23 था, इसलिए 23 is the right answer. तो आप लोग देख सकते हैं, बोला कि जो vernier कितना मेन स्केल डिवीजन था, तो 23 मेन स्केल डिवीजन था, और 12 क्या था, vernier स्केल डिवीजन था। और जो vernier bevel protractor होता है वो डबल स्केल में होता है, वो सिंगल स्केल में नहीं होता।
Next, to determine the least count of vernier bevel protractor 23 degree it is consider on main scale division. मतलब बोल रहा है जो vernier bevel protractor है उसमें 23 डिग्री जो मेन स्केल डिवीजन है, और to have a least count 5 minute, least count भी बोल दिया 5 मिनट, तो पूछ रहा है कितना वर्नियर स्केल था उधर, तो वर्नियर स्केल कितना था, 12 परसेंट था ना। बहुत आसान है, आप लोगों को फैक्ट समझ में आ गया इसीलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन 21 नंबर का, if a micrometer spindle has a 2 M M pitch of thread and circular scale has 50 division, least count will be. तो ये आप लोगों को सॉल्व करना चाहिए क्योंकि मैं इसका फैक्ट आप लोगों को समझा दिया हूँ। इधर बोल दिया है तो मैं लीस्ट काउंट निकालने का क्या फॉर्मूला बताया था माइक्रोमीटर के लिए, pitch equal to number of thimble division. तो इधर क्या बोल रहा है, इधर टू एम एम पीच बोल दिया, टू एम एम बोल दिया, और कितना डिवीजन है, 50 डिवीजन है। तो एक डिवीजन इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक डिवीजन इक्वल टू हो जाएगा ऐसे, तो 25 हो जाएगा। तो वन बटा ट्वेंटी फाइव मतलब क्या हो जाएगा, zero point zero four answer हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ भी नहीं है, अगर इधर फोर एम एम बोल देता कि फाइव एम एम बोल देता पीच, और जो मेन स्केल डिवीज और जो थिम्बल डिवीजन है 50 डिवीजन है, तब भी हम लोग इसका लीस्ट काउंट निकाल सकते हैं। तो हम लोग को फैक्ट समझना चाहिए, पिच क्या है और कितना डिवीजन बोला है, ठीक है। If a micrometer spindle has a 0.5 mm pitch of thread and circular scale, मतलब सर्कुलर स्केल मतलब थिम्बल में कितना डिवीजन है, 25 division, its least count will be, इसका लीस्ट काउंट क्या हो जाएगा, सेम पिछला क्वेश्चन जैसे हुआ वैसे ही जो बोल रहे हैं कितना पिच हो रहा है, पिच बोल रहे हैं, पिच बोला है 0.5 एम एम, ठीक है, और number of division thimble division कितना है, 25 डिवीजन, और एक डिवीजन इक्वल टू क्या हो जाएगा, 0.5 बटा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, तो फाइव फाइव ज़र, तो वन बटा फिफ्टी हो जाएगा, जिसका लीस्ट काउंट हो जाएगा zero point zero two M M, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। कुछ भी नहीं है, ऐसे क्वेश्चन दे सकते हैं, zero point five M M दिया, टेन एम एम पीच दे सकता है, टू एम एम पीच दे सकता है, four M M, five M जो भी है, पीच का साथ नंबर ऑफ थिम्बल डिवीजन को हम लोग इक्वल कर देंगे। Next, to locate the centre of a round bar various tools are required, which of the following is not related to marking. बोल रहा है कि राउंड बार जो होता है उसका सेंटर पोर्शन निकालने के लिए वेरियस बहुत सारा टूल यूज़ होता है, इसमें कौन सा मार्किंग रिलेटेड नहीं है। वर्नियर हाइट गेज जो होता है मार्किंग रिलेटेड है, surface gauge and try square होता है, दोनों एक साथ यूज़ होता है।
और जो बोल रहा है सेंटर हेड और कॉम्बिनेशन हेड वो भी होता है, लेकिन ट्राई स्क्वायर ओनली, ट्राई स्क्वायर अकेला यूज़ नहीं होता, ठीक है। ट्राई स्क्वायर चेकिंग इंस्ट्रूमेंट होता है, वो फ्लैटनेस चेक करता है, स्क्वायरनेस चेक करता है। एक्चुअल काम होता है स्क्वायरनेस चेक करता है, 90 डिग्री है कि नहीं वो चेक करता है। और कभी-कभी हम लोग जो फ्लैटनेस है वो भी ब्लेड के द्वारा चेक कर सकते हैं। To measure chordal thickness of gear teeth the micrometer used is name. जो गियर का जो कॉर्डल थिकनेस होता है वो मापने के लिए हम लोग कौन सा माइक्रोमीटर यूज़ करते हैं, वो मापने के लिए हम लोग फ्लैंज माइक्रोमीटर यूज़ करते हैं। Next question, which of the following mechanism is connected with dial test indicator. Dial test indicator के साथ कौन सा मैकेनिज्म कनेक्टेड है? तो हम लोग जानते हैं डायल टेस्ट इंडिकेटर शाफ्ट का जो पैरेललिज्म है वो चेक करने के लिए यूज़ होता है। कोई भी एक, आ, होल है उसका जो अलाइनमेंट है कि नहीं वो भी चेक करता है, ठीक है। और क्या करता है, कोई भी फ्लैट सरफेस उसको फ्लैटनेस चेक करता है, पैरेललिज्म चेक करता है, ठीक है। तो जो होल होता है उसका कॉन्सेंट्रिसिटी चेक करता है। तो जो डायल टेस्ट इंडिकेटर का जो मैकेनिज्म होता है वो होता है रैक एंड पिनियन होता है। और कभी-कभी जो अगर ऑप्शन में रैक एंड पिनियन का जगह स्क्रॉल एंड गियर मैकेनिज्म देता है तब भी हो जाता, ठीक है। तो आज तक टोटल 25 क्वेश्चंस जो था बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि हम लोग मैकेनिकल ट्रेड से हैं, एटलीस्ट हम लोग को माप लेना जानना चाहिए। तो कैसे कोई भी इंस्ट्रूमेंट का लीस्ट काउंट कैसे निकालना पड़ता है आप लोगों को जानना चाहिए, इसलिए मैं आज डिटेल्स में बता दिया। नेक्स्ट जब मैं बोर्ड में क्लास लूँगा तब एक एक ड्राइंग बता के दिखा दूंगा कैसे कैसे लीस्ट काउंट होता है और कैसे स्केल एक एक का साथ मैच करता है, ठीक है। तो आज का क्लास था आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास। अगर अच्छा लगे तो सही में आप लोग लाइक करना और कमेंट करके बताना कि हाँ आप लोगों को समझ में आ गया है, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और जितना दोस्त है आप लोगों का दोस्त का साथ शेयर कर देना, ठीक है। आज के लिए इतना ही, थैंक यू, बाय।